Welcome to my channel. So in this video I am going to share 9th April top current affairs last 24 hours के सारे important current affairs मैं आपके साथ इस वीडियो में शेयर करूंगा। एंड अगर आपको इस वीडियो का PDF material चाहिए, you can download it from the description box. मैं वहां पे आपके साथ इसका लिंक शेयर करूंगा, आप वहां से जाके इसे डाउनलोड कर सकते हैं। So without wasting the time, let's start the video. First question है, which person was awarded the Dada Saheb Phalke award excellence award 2018? तो जो रिसेंटली अवार्ड मिला है ये किसको मिला है? ये मिला है बॉलीवुड एक्ट्रेस अनुष्का शर्मा को। Second question is, Union Minister Rajnath Singh will inaugurate which web portal and mobile application for brave heart soldier who sacrificed their life during duty? जो होम मिनिस्टर हमारे राजनाथ सिंह जी हैं, इनॉग्रेट करेंगे एक वेब पोर्टल, मोबाइल एप्लीकेशन होगी ये एक सोल्जर्स के लिए जो अपनी लाइफ को सेक्रीफाइस कर लेते हैं ड्यूरिंग their duty, तो उनके लिए ये इस ऐप का नाम जो होगा वो भारत के वीर। तो अगर आप उनकी फैमिलीज़ को, जो फैमिलीज़ रह जाती हैं उनकी फैमिलीज़ को कुछ भी अमाउंट ऑफ कुछ भी मनी अगर देना चाहते हैं, then इस ऐप की हेल्प से आप उन्हें अमाउंट वो आप सेंड कर सकते हैं, पे कर सकते हैं। इस ऐप में उनकी सारे डिटेल्स रहेंगे, उनके account number, bank account number सारे, एंड सोल्जर्स की सारी डिटेल्स। तो इस ऐप की हेल्प से आप उन्हें अमाउंट सेंड कर सकते हैं। कुछ भी अगर आप मनी डोनेट करना चाहते हैं या कुछ भी देना चाहते हैं, उनकी हेल्प करना चाहते हैं फाइनेंशियल, तो आप इस ऐप की हेल्प से कर सकते हैं। Next question is, which app is recently launched by Tamil Nadu government for farmers to access different type of services? तो तमिलनाडु गवर्नमेंट ने एक न्यू ऐप लॉन्च की फॉर फार्मर्स, उझावन नाम जिसका है, जिसकी हेल्प से फार्मर्स इंफॉर्मेशन ले सकते हैं एग्रीकल्चर एक्सपर्ट्स जो बैठे हुए हैं अबाउट the seasonal crops, या फिर कुछ भी अगर उनको फर्टिलाइजर्स, मैन्यूअर्स जो भी चाहिए होंगे उनकी इंफॉर्मेशन ले सकते हैं कि कौन सी क्रॉप के लिए क्या चीज़ ज़रूरत पड़ सकती है एंड क्या चीज़ उन्हें राइट टाइम पे उसे यूज़ करनी है। तो ये सारी इस ऐप की हेल्प से वो अपनी क्रॉप की प्रोडक्शन को इंक्रीज़ कर सकते हैं। तो काफ़ी अच्छी ऐप है ये जो फार्मर्स के लिए लॉन्च की गई है। Then next question is, who has won the second gold medal by winning the women's 53 kg event in Commonwealth Games 2018? Commonwealth Games चल रहे हैं ऑस्ट्रेलिया में, तो सेकंड गोल्ड मेडल किसने जीता? कुम कचन संजीता चानू जिन्हें जीता second gold medal women's 53 kg event में। तो जो फर्स्ट गोल्ड मेडल जीता था वो मीराबाई चानू ने जीता था, वो 48 kg event में जीता था। The next question is, which state will offer free chemotherapy treatment for cancer patients from June? तो जून के बाद महाराष्ट्र गवर्नमेंट ये फ्री कीमोथेरेपी ट्रीटमेंट देगी कैंसर पेशेंट्स को। तो ये काफ़ी अच्छी उन पेशेंट्स के लिए बात है जिनको काफ़ी कॉस्टली होता है ये कीमोथेरेपी ट्रीटमेंट, तो जिनको ये प्रॉब्लम है उनके लिए ये महाराष्ट्र गवर्नमेंट ये सर्विस प्रोवाइड करेगी।
Next question is which state became the India state of the year award. तो state of the year award दिया जाता है, तो 2017 की जो स्टेट ऑफ the year बनी है वो है छत्तीसगढ़। एंड 2016 में जो स्टेट ऑफ the year का अवार्ड दिया था वो दिया था आंध्र प्रदेश को। Next question is the union government banned imports of which hormone to stop the misuse in the livestock industry. तो यूनियन गवर्नमेंट ने ऑक्सीटोसिन को बैन कर दिया because इसका काफ़ी ज़्यादा मिसयूज़ हो रहा है, specially in livestocks like dairy farms में, वहाँ पे इसका मिसयूज़ होता है। फोर्सफुली काउ का मिल्क लिया जाता है एंड वेजिटेबल्स फ्रूट्स को फोर्सफुली ग्रो करने के लिए ये हार्मोन को यूज़ किया जाता है, इंजेक्ट किया जाता है। तो यूनियन गवर्नमेंट ने इस हार्मोन को बैन किया है। Next question is Jammu got its first tulip garden at which district in Jammu region. तो कौन सी डिस्ट्रिक्ट में ये ट्यूलिप गार्डन बना है? ये बना है रामबन सनासर में, तो कश्मीर में है ऑलरेडी, जिसका नाम इंदिरा गांधी ट्यूलिप गार्डन है। Next question is professor of which university has discovered two new languages Valmiki and Malhar. तो टू न्यू लैंग्वेजेस डिस्कवर्ड की गई हैं, ये बोली उड़ीसा साइड जाती थी, आंध्र प्रदेश। तो ये डिस्कवर्ड किसने की? तो ये की यूनिवर्सिटी ऑफ हैदराबाद के प्रोफेसर्स ने। Next question is all tobacco products will have national toll free number printed on them from which month to assist users to quit the addiction. जो सितंबर के बाद जो भी टोबैको प्रोडक्ट्स जो बनेंगे उन पे एक टोल फ्री नंबर प्रिंटेड रहेगा। तो जिस बेसिकली इसका यूज़ इसलिए होगा कि जो भी इस चीज़ से जो एडिक्टेड है, लाइक अगर वो उस पर जो टोल फ्री नंबर है उस पर वो कॉल करेगा तो ड्रग एडिक्शन सेंटर्स का वो टोल फ्री नंबर होगा, तो वो उसकी हेल्प करेंगे इसकी एडिक्शन छुड़काने के लिए, उनसे छुड़वाने के लिए। तो ये काफ़ी अच्छी एक चीज़ है जो एडिक्टेड पर्सन है, because काफ़ी ज़्यादा मुश्किल हो जाता है उनके लिए इस चीज़ को छोड़वाना। तो सितंबर के बाद जो भी टोबैको प्रोडक्ट्स बनेंगे उन पर प्रिंटेड रहेगा टोल फ्री नंबर, तो वो इसकी हेल्प लेके अपनी ड्रग एडिक्शन की प्रॉब्लम को हटा सकते हैं। The next question is which player opened, actually player है, which player opened India's medal tally in 21st Commonwealth Games. ये क्वेश्चन ये पूछ रहा है कि कौन से प्लेयर ने फर्स्ट मेडल जीता था इंडिया की तरफ से, चाहे वो गोल्ड हो, ब्रॉन्ज हो या सिल्वर हो। तो जो सिल्वर मेडल जीता वो पी गुरु राजा ने जीता था। तो ये फर्स्ट जो मेडल मिला था 2000, मतलब मिल रहा है जो भी चल ही रहे हैं हाल ही में, तो 21st Commonwealth games में फर्स्ट मेडल पी गुरु राजा ने जीता था, वो silver medal.
The next question is name the farthest star that has was recently seen by NASA Hubble telescope. तो सबसे जो दूर का जो स्टार जिसको देखा गया है by NASA Hubble space telescope के द्वारा वो था इकारस, जिसका नाम इकारस है। Next question is who became the youngest player to win gold medal in 10 metre air pistol competition. तो यंगेस्ट प्लेयर हैं जिन्होंने 16 साल की उम्र में गोल्ड मेडल जिताया हमारी कंट्री को, तो जिसका नाम है मानू बक्कार। 16 इयर्स की एज है ओनली इनकी। Next question is which bank in association with Delhi Metro card launched dual purpose Metro plus debit card. तो एक किस बैंक ने मेट्रो एसोसिएशन के साथ टाई अप करके ये debit card, metro plus debit card, because ATM की तरह आप इसे यूज़ कर सकते हैं, लाइक डेबिट कार्ड की तरह स्वाइप करके, तो आपका मनी ऑटोमेटिकली ATM से ही डिडक्ट होगा। तो आपको लाइन में लगने के लिए, because already metro के कार्ड्स हैं उनको रिचार्ज करवाना पड़ता है वहाँ पे जाके, काउंटर में जाके, बट विद this आप बैंक में अपना अमाउंट डिपॉजिट करेंगे, then आप इसको यहाँ पे भी स्वाइप कर सकते हैं। इंडसइंड बैंक ने इसके साथ टाई अप करके मेट्रो एसोसिएशन के साथ ये न्यू प्रोग्राम लॉन्च किया। The next question is Poonam Yadav is related to which sport. तो पूनम यादव किस स्पोर्ट से रिलेटेड है, काफ़ी important and newly emerging name. तो ये पूनम यादव वेट लिफ्टिंग से ही हैं, इन्होंने भी गोल्ड मेडल जीता कॉमनवेल्थ गेम्स 2018 में। तो इन्होंने भी हमारे देश को गोल्ड मेडल जीता है वेट लिफ्टिंग में। तो guys that's all from this video. 9 April के मैंने सारे इंपॉर्टेंट CURRENT AFFAIRS आपके साथ शेयर किए। अगर वीडियो आपको अच्छा लगा तो इसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए and do not forget to subscribe my channel. अगर वीडियो अच्छा लगता है तो इसे शेयर ज़्यादा से ज़्यादा कीजिए एंड लाइक तो ज़रूर करना and comment down your suggestion. So see you in my next video, then take care.